आपदा प्रबंधन की अवधारणा जम्मू और कश्मीर का क्शेत्र प्राकृतिक आपदाओं से अंजान नहीं है। पिछले कुछ सालों में इसने कई आपदाओं देखी हैं। अपनी विशिष्ट भौगौलिक परिस्थती, पहाडी इलाकों, बदलते मौसम की स्थती, अविकसित अर्थ विवस्थाओं के कारण इसके क्शेत्रों को बहुत नुकसान हुआ है। भूकंप, बाड, आग, सूखा, हिम्स्खलन और भूस्खलन जैसे खत्रे अकसर आपदाओं में बदल जाते हैं। जिससे लोगों के जान माल के साथ साथ सार्वजनिक और निजी संपत्ति का नुखसान भी होता है। प्राक्रतिक आपदाओं से सुरक्षा के उपाये, निम्न सुरक्षा उपायों का पालन करने से आपात स्थती के दौरान खतरे को रोखने और अपने परिवार को सुरक्षत रखने में मदद मिल सकती है। सूचित रहना निकासी और सुरक्षा साधन के बारे में जानकारी के लिए स्थानिय अधिकारियों से संपर्क करें निकासी की योजना बनाएं फ्राकृतिक आपदा के दौरान बाहर जाने की योजना तयार करें कि आप कहा जाएंगे किस स्मार्ग से और कैसे पहुचेंगे आपात कालीन किट हमेशा साथ रखें फ्लैश लाइट, बैटरी, प्राथमिक चिकित सा आपूर्ती और आवश्यक पहचान, जानकारी के साथ स्टॉक किट अनावश्यक जोखिन से बचें निर्देश दिये बिना अपने घर से बाहर ना निकलें अपने घर में सबसे सुरक्षत जगह पर जाएं बाढ के दौरान किसी ऊची मन्जिल पर जाएं भूकंप, भूस खलन और बाढ के प्रकोप के दौरान अपने परिवार और घर को सुरक्षित रखने के लिए इन घरेलू सुरक्षा युक्तियों का पालन करें कीमती सामान को एक जल से बचाव की जाने वाली तिजोरी में रखें महत्वपून दस्तावेजों को ऑनलाइन जमा करवाएं या सुरक्षित वाटरप्रूफ बैग में रखें निकासी योजना तयार करें आपात काली नौर प्राथमिक जकित्सा के लिए दवाई वा अन्य सामगरी आपूर्ती अधिरिक्त बैटरी और फ्लाश लाइट का इंतिजाम करें अगर आप किसी इमारत में फज गए हैं तो सबसे उची मन्सिल पर जाएं प्राकरतिक आपदा के दौरान मलबे का प्रबंधन प्राकरतिक आपदा के बाद मलबे के प्रबंधन की योजना बनाना ज़रूरी है भूसखलन, भूकंप, बाड, जंगल की आग और सर्दियों के तूफान आदी प्राकरतिक आपदा से पहले हम तैयारी कर सकते हैं इन आपदाओं से बचने में सामुदाइक योजनाय मुख्य रूप से सहायता करती हैं इसकी जानकारी निम्न रूप में शामिल है मलबे प्रबंधन योजना के लिए आवश्यक संसाधनों को मुहया करवाना विभिन्न प्राकरतिक आपदा में मलबे के प्रबंधन के लिए नियम कानून की जानकारी होना और उसके हिसाब से योजना बनाना प्राकरतिक आपदाओं की योजना बनाने में परामर्श लेना आवश्यक है आपात कालीन किट के जरूरी सामान बैटरी से चलने वाली टॉर्च, अतिरिक्त बैटरी, बैटरी चलित रेडियों, प्रात्मिक चिकित सा किट और आवश्यक दवाई, आपात काली इन भोजन और पानी, मुम्बत्ती और माचिस एक जर्रोधक डिपे में रखना, चाकू, क्लोरीन की गोलियां ताकि पानी को सा किया जा सके, आपके आवश्यक दस्तावेश, नकत, आधार कार्ड और राशन कार्ड, मोटी रस्यां और डोरियां, जूते, आपदा प्रबंधन के लिए आम जनता को जाग्रुप करना चाहिए तथा निम्लिलिखित बातों पर ध्यान देना चाहिए, रेडियों और टीव पर समाचार सुनते रहें तथा आपदा के बारे में जानकारी लेते रहें, घर छोड़ने से पहले बिजली के सारे उपकरण बंद करतें, जरूरी सामान को साथ ले जाएं, जल प्रदूशन के स्रोत जैसे कीटनाशक, दवाई, इत्यादी को संभाल कर रखें, गैस और बि परिवारों के लिए खाने, पीने के लिए पानी की विवस्था करनी चाहिए, प्रभावित परिवारों के रहने के लिए उचित जगह का इंतजाम, मवेशियों के लिए चारे की विवस्था करना, लाशों वा मरे हुए जानवरों का समय पर नियमानुसार दहसंसकार करें, बीमारियों को फैलने से रोकने के लिए टीका करण का इंतिजाम करना चाहिए जन्मानस वा मवेशियों के लिए उचित मात्रा में दवाईयों का इंतिजाम करना चाहिए तो आज हमने जाना कि आबदा प्रबंधन क्या होता है और कैसे पंचायते उसमें मदद कर सकती हैं आप लोग अपना ध्यान रखें तखा सुरक्षत रहें